हेलो एवरीवन, मैं M S Ali and you are watching Miracle Unique classes. वो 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 सांप देख रहे हो, वो वो सांप बहुत डेंजर सांप है। अरे भाई एक बार काट लेना तो पानी पीने तक का भी मौका नहीं देता है। हाँ जानते हो हम लोग जिस एरिया में घूम रहे हैं ना, ये एरिया बहुत ही डेंजर है, क्योंकि यहाँ के लोग बहुत ही डेंजर है, है ना। डेंजर लोगों से बच कर रहना। ये डेंजर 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 जो आप कह रहे हो ना, असल में वो डेंजर नहीं है, वो डेंजरस है। कैसे, पहले आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, उसके बाद आगे बताऊँगा कि डेंजर है या डेंजरस है। पहले आप समझ लो कि डेंजर की हिंदी होती है ख़तरा। तो आप ये कहना चाहते हो कि यह सांप खतरा है, या आप ये कहना चाहते हो कि यह सांप खतरनाक है? तो अब आप इसके बीच का फ़र्क समझ रहे होगे कि हम तो ख़तरनाक कहना चाहते हैं, तो फिर ख़तरनाक वाली इंग्लिश क्यों नहीं बोल रहे हैं? हाँ, अगर हम ख़तरनाक कहना चाहते हैं तो ख़तरनाक वाली इंग्लिश क्यों नहीं बोल रहे हैं, हम ख़तरा वाले इंग्लिश क्यों बोल रहे हैं? चलो दूसरी चीज़ को देख लेते हैं। यह बहुत ही डेंजर एरिया है, यानी बहुत ख़तरा एरिया है या ख़तरनाक एरिया है? आपको क्या लगता है? ख़तरनाक एरिया है ना, तो आप फिर डेंजर क्यों बोल रहे हो? यह सांप बहुत डेंजर है, यानी यह सांप बहुत खतरा है या ख़तरनाक है, तो आपका मतलब है कि ख़तरनाक है, लेकिन असल में आप उसको ख़तरनाक के लिए सही वर्ड का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो। आप जानते हो, आप सब लोग जानते हो कि डेंजरस वर्ड होता है, डेंजरस की स्पेलिंग भी आप लोग जानते हो, डेंजरस वर्ड से भी अच्छे तरह से वाकिफ़ हो, लेकिन आपको यूज सही पता नहीं है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग इसे डेंजर ही कहते हैं ना, डेंजर आदमी है, डेंजर सांप है, डेंजर मूवी है, डेंजर ये है। अरे भाई डेंजर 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 एक नाउन है और आप यूज़ करते हो एडजेक्टिव वाले को, यानी खतरनाक वाले के रूप में आप यूज़ करते हो। तो जब खतरनाक के सेंस में आप यूज़ कर रहे हो तो वो डेंजर नहीं ना है, वो डेंजरस है, जिसके स्पेलिंग है D A N G E R O U S. Danger मतलब होता है खतरा। आप ट्रांसफार्मर में देखते हो लिखा हुआ रहता है D A N G E R danger, यानी यहाँ खतरा है। तो जब भी खतरा या संकट जैसा बोध आपको कराना होता है तब आप डेंजर कहते हो, ठीक है। और ख़तरनाक ऐसा आपको हिंदी अर्थ दिखाना हो तो आप डेंजरस बोलो कि ये डेंजरस सांप है, डेंजरस एरिया है, डेंजरस लोग हैं, है ना, डेंजरस मूवी है, उसे आप डेंजरस कहोगे। तो ये गलती आगे से नहीं करोगे फ्यूचर में, मैं उम्मीद करता हूँ, मुझे आशा है। और ऐसे ही वीडियोस को देखते रहने के लिए आप मेरे चैनल Miracle Unique classes को विजिट कर सकते हो और ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस देख करके बहुत सारे नॉलेज को भी कलेक्ट करके गेन करके और अपने इंग्लिश को नेक्स्ट लेवल तक ले जा सकते हो। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका दिन बहुत ही शुभ हो, मंगलमय हो एंड पीसफुल हो।